नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस्वाल इंडिया आपके साथ मैं हूँ का जोन नारायम भारते सिनिमा काफी पुराना है और कई बार भारते सिनिमा ने वैश्विक स्तर पर जण्डे गारे हैं भारते सिनिमा के इतिहास में 30 मार्श की तारीख खास महत रखती है 30 मार्श 1992 को भारते सिनिमा के यूग पुरुष सत्यजीत रे को आसकर लाइफ टाइम अचीवमेंट औरेरी पुरुसकार से सम्मानित किया गया था देश के सिनिमा के इतिहास में अपना नाम सुनहरे एक्षरों में लिखने वाले सत्यजीत रे को 1992 में कला के शेत्र में उनके अमूल योगदान के लिए भारत रत्न से सम्मानित भी किया गया 1984 में उन्हें दादा सहाफ फाल के पुरुसकार प्रदान किया गया कुल 37 फिल्में बनाने वाले सत्यजीत रे ने एक से बढ़कर एक फिल्म भारते सिनिमा को दी और आज उनसे जुड़े कुछ खास बातें आपको बता रहे हैं जो शाहिदी आपने सुनी होगी लाइट्स, कैमरा, एक्शन ग्राफिक डिजाइनर से फिल्मकार बनने तक का सफर आज भी कई फिल्मकार सत्यजीत रे से प्रभावित है पहली फिल्म के लिए ही रख दिये पतनी के गहने गिरवी तीस मार्ज की वो तारीक जो हुई इतिहास में दच आसकर लाइफ टाइम अचीवमेंट औरेरी पुरुसकार का सम्मान मिला बस इतनी है सत्यजीत की कहानी कहते हैं अगर आप किसी चीज को मेहनत के साथ दिल दिमाग लगा कर करते हैं तो आपको काम्याब होने से कोई नहीं रोक सकता सत्यजीत रे कौन थे उनके जीवन के बारे में आपको आगे बताएंगे वैसे तो इस बात में दो राए नहीं है कि आउसकर एक ऐसा आवार्ड है जिसे जितना फिल्मी दुनिया से जुड़े लोगों के लिए किसी खौब से कम नहीं होता अमेरिकन अकादमी ओफ, मोशन, पिक्चर, आर्ट्स, एंड, साइंसेस त्वारा सिनिमा के विदत विधाओं से उत्क्रिस्ट प्रदर्शन के लिए दिये जाने वाले ओसकर आवार्ड की स्थापना 1929 में की गई थी 1957 में फिल्म मदर इंडिया पहली भारते फिल्म थी जिसे ओसकर की विदेशी भाषा के फिल्म की श्रेणी में नामित किया गया था पाथेर पांचाली, अपराजितो, चारूलता और दा वर्ल्ड ओफ, सत्रंच के खिलाडी जैसे शानदार फिल्में बनाने वाले फिल्मकार सत्यजीत रे ने उनकी फिल्मों के माध्यम से सिर्फ फिल्में ना होकर अपने आप में एक समाज का निर्मार करती हुई दिखाई दी कहा जा सकता है कि उनके बंगाली फिल्म 15-15 के बनने की कहानी पर ही मौजूदा समय में कई फिल्मों का निर्मान हो सकता है दो मई 1921 में बंगाल में जन में सत्य जीत रे फिल्मकार से पहले चितरकार, कहानीकार, ग्राफिक डिजाइनर होने के साथ फिल्म आलोचब भी थे कहना गलत नहीं होगा कि भारत में आज जितनी भे फिल्मकार सम्वेदनशिल सिनीमा बनाने की कोशिश में हैं वे कहीं न कहीं सत्य जीत रे से प्रभावित जरूर हैं अर्थ शास्त की पढ़ाई करने के बाद 1943 में सत्य जीत रे कलकता वापिस चले गए वहाँ जाका उन्होंने ग्राफिक डिजाइनिंग का काम किया ग्राफिक डिजाइनिंग के शेत्र में खुद को इस्तापित करने के बाद सत्य जीत रे की जब मुलाकात फ्रांस के निर्देशक जया रेनुव से हुई तो उनके जीवन में बड़ा बदलावाया कहा जाता है कि फ्रांस के निर्देशक से मुलाकात के बाद ही पहली बार उनके जीवन में फिल्म का बनने की लड़क वहीं से जगी थी लंदन की यात्रा से वापसी के दोरान ही उन्होंने बंगाली उपन्यासकार विभूती भूशन बंतो पाध्याई के उपन्यास पाधेरी पांचारी को बाल सरक्षण में तब्दील कर फिल्म बनाने का विचार बना लिया बाल ससकरण का नाम आम अंतिम भूपे था मतलब आम के बीज की सीठी इस किताब के लिए उन्होंने जिन रेखा चित्रों को बनाय था वहीं शूटिंग के दोरान भी काम आये थे भारत आकर अपनी नई टीम के साथ सत्यजीत रे ने फिल्म पांथेर पांचाली का निर्मान किया शुरवात में कोई निर्माता इन्हें समर्थन नहीं कर रहा था लेकिन बंगाल सरकार के समर्थन से फिल्म बनी और कई कई हफतों तक हाउसफुल भी रही कई राश्ट्रे अंतराश्ट्रे मंचों पर सम्मानित रही मौजूदे समय में ये फिल्म भारत में फिल्म अध्यन के पाठेकरम में शामिल है बिना इस फिल्म के समाज और सिनिमा के अंदर संबंधों पर चर्चा व्यर्थ है आपको आशर्य होगा कि इस फिल्म के निर्मान के लिए सत्यजीत रे को अपनी पतनी के गहने गिर्वी रखने पड़े थे वहीं विदेशी धर्ती पर भी सत्यजीत रे की कहानी से प्रभावित फिल्में बनी हैं जिनमें टेक्सी ड्राइवर, 40 Shades of Plue, E.T.E. The Extra, Terrestrial जो ऐसी फिल्म में श्रामिल हैं 1983 में जब सत्यजीत रे फिल्म की शूटिंग कर रहे थे घरे भारे की तो उन्हें हार्ट अटेक आया हाला की लंबे समय तक बेट पर रहने के बाद बेटे की मदद से उन्होंने किसी तरह फिल्म की शूटिंग पूरी कर ली वहीं जब पूरे वो स्वस्थ हो गए तो उन्होंने इंडोर फिल्मों की शूटिंग पर सबसे ज़्यादा ध्यान दिया जिनमें गंशत्रू शाका प्रुष्टा का अगंतुक्स प्रमुक थी सतेजीत रे की फिल्म अपू ट्रायलॉजी को वोल्ड सिनिमा की बेहतरीन फिल्मों में सेख माना जाता है भारती सिनिमा को दुनिया भर के दर्शकों तक पहुचाने वाले निर्देश सतेजीत रे की चाप आज हमी विभन फिल्म कारों में देखने को मिलती है वे भी सतेजीत रे की तरह ही अपनी फिल्मों में कहानी, संगीत, शूटिंग, पठकथा, कला, निर्देशंकों को लेकर काफी सजक रहते हैं बंगाली भाशी होने के कारण उन्होंने अपनी एक मात्र हिंदे फिल्म शत्रंच के खिलाडी की असफलता पर कहा था कि अगर उनकी हिंदे पर अच्छी पकड होती तो वे इसे और भी अच्छा बना सकते थे बारीक से बारीक तकनीकियों पर ध्यान देकर फिल्मों का निर्मान करने वाली सत्य जीत रे को 32 राश्टे पुरुसकारों सहित ओसकर से भी नवाज़न जा चुका है भारत सकार ने 1992 में मनुपरांत भारत रत्र देकर उनको सच्ची श्रद्धांज ले दी थी तो ये थी सत्य जीत रे की कहानी बाकी वीडियों के लिए आप बने रहें निजवल इंडिया के साथ